नमस्कार दोस्तों आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल टेरेस गाड़नर उमेद सिंग में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे सब्जियों के जो फूल गिरते हैं फूट सेट नहीं होता उसके बारे में काफी लोगों के फोन आते हैं कि हमारे बेलों के फूल गिर रहे हैं फूट सेट नहीं हो रहा है और स्पेसली उन लोगों को ज़्यादा समझे आ रहे हैं जिन्होंने अभी अभी नई गाड़निंग शुरू की है पहला या दूसरा सीजन है उन लोगों का उनको सबसे पहले तो मैं यहीं बताना है वो सुबह और शाम दोनों टाइम बलूम होता है दिन में वैसे मुर्जा जाता है और मेल फ्लावर का काम सिर्फ पोलिनेशन करना होता है उसके अलावा उसका कोई काम नहीं है पोलिनेशन एक दो दिन में मदुमख्यों के तरू तितली के थरू हो जाता है अगर पोलिने सबसे पहले तो मैं आपको यही पेचान करवा दूँ कि मेल फिलावर कौन सा है और फिमेल फिलावर कौन सा है देखिए मैं अभी आपको दिखा देता हूँ देखिए यह मेल फिलावर से एक सुखा हुआ दिखाई दे रहा है आपको एक ताजा दिखाई दे रहा है ये जो ताजा दिखाई दे रहे है ये भी कल मुर्जा जाएगा ये भी आपको दिखाई दे रहे है लेकिन उसके साथ में फल लगा हुआ है और ये आपको मैं दिखादों हर पत्ते के साथ एक मेल फलावर लगा ओवा है दोस्तो प्लांट के अंदर हमारा कोई भी फ्रूट का प्लांट है बेल वर गे पोदा है सब के अंदर मेल फिलावर, फिमेल फिलावर के मकाबले 3 से 4 गुना ज़्यादा आते हैं क्योंकि हमारे पोद्दे को पता है कि उसको pollination के लिए कितने फुलों के जरूरत है और वो उसी हाब से हमारे पोदे में मेल और फीमेल फुलावर्स की मतरा निर्दारी करते हैं यह कुद्रत का एक नियम है अगर आपको फुलों की मतरा बढ़ानी है तो आप एक लीटर लसी के अंदर दस ग्राम आउला पाउडर डाल के एक अफ़ते के लिए छोड़ दीजिए और एक अफ़ते के बाद आप उसक का जो फूल आएगा वो हेल्दी आएगा फ्रूट है वो भी स्वस्थ आएगा और टेस्टी भी आएगा उसके अलावा आपके प्लांट में अगर पॉलिनेशन के दिक्कत आ रही है तो आप एक लीटर पाने के अंदर पांच ग्राम सहद मिक्स करके पत्ते को उपर स्प्र प्लांट के असपास एक दो एक दो गन्य का रिसा रख दीजी फाइबर जो है बचा हुआ वेस्ट उस पर मुद्व मख्या आएंगी क्योंकि उसके अंदर मिठास होता है और वह आपके गार्डन में इस चीज़ को जो पॉलिनेशन की समझ्या उसको दूर कर देंगे उसके बच्ब्जी में अलग-अलग उसमें आते हैं तोरी के अंदर ये गुच्छो में आएंगे एक डिंटी के ओपर चार पांच छे फूल आएंगे जबकि करेले के अंदर सिंगल फूल आईगा और ब्रांच के ऊपर तोरी में ककڑडी में खर्बुझे में तर्बुझे में ये सब एक सिंगल डिंडी पे आएंगे लेकिन तोरी के अंदर ये मल्टिपल आता है बाकी सब में सिंगल आएगा ये मेरे भी काफी सारे सुखे हुए हैं लेकिन मुझे कोई चिंता नहीं है इनकी क्योंकि जो काम करना है वो एक ही फूल से हो जाना है उसके लाव मैं आपको दिखा देता हूँ देखिए काफी सारे गुच्छों में आए हुए हैं ये ये देखिए सारे सिंगल सिंगल ब्रांच पे एक एक फूल आया हुआ है और मैंने कोई इसके टूजी या थ्रीजी कटिंग भी नहीं कर रखिए ये सब नेचुरल है दोस्तों ये मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद